There's a billion people on earth when the infection hit. South Street, Seaport, every day at mid... पीजान को खतरा है क्या? तो ऐसा कुछ भी नहीं है, बलकि हम तो यहां रित्तिक की upcoming film की बात कर रहे हैं. और आपको पता है, उनकी upcoming film एक remake होने वाली है. दरसल ये Hollywood film I Am Legend का remake होगा, जिसमें Hollywood superstar Will Smith नजर आये थे. तो अब उनके ही नक्षे कदम पर चलने का रित्तिक का mood हो चुका है. तो इसलिए उन्होंने इस film के rights भी खरीद लिये हैं, और ये film उन ही के production के अंडर बनाई जाएगी. मतलब उनकी तैयारी लगभग हो चुकी है, अब बस एक अच्छा सा director ढूना है और काम शुरू होने वाला है. वैसे बजरंगी भाईजान और एक था tiger बनाने वाले कबीर खान को उन्होंने offer दिया था, पर कुछ creative differences हो गए, और फिर ये मामला गड़बड हो गया, तो अभी विरितिक की ये खोज जारी है कि कौन बनेगा मेरी फिल्म का director, वैसे ये सब तो ठीक है पर हमने खत्रा और डर डर के जीने की जो बात करी, वो क्यों करी, ये भी अब बताना पड़ेगा, तो ये हमने इसलिए की क्योंकि ये फिल्म जो बनाई जाएगी, पर अब उन्हें ही उस zombie से खत्रा है, जो उन्हें मारने के लिए ढूण रहे हैं, तो अभीसली रितिक zombie का character तो निभाएंगे नहीं, विल स्मित का ही character निभाने वाले हैं, इसका मतलब है हमें हिंदी cinema में दूसरी बाद, गो गो आगॉन के बाद, अब दुबारा से zombies देखने को मिलेंगे, जिसका सामना रितिक को करना पड़ेगा, जिनसे उन्हें खत्रा होगा फिल्म में, बाइदवे ये रितिक का एक अनोखा experiment तो कहलाया जा रहा है, और इसके लिए बहुत सारे लोग तारीफ कर रहे हैं उनकी, क्योंकि इससे पहले उन्होंने fighter नाम की एक फिल्म करी थी, जो कि पहली aerial action film कहलाई गई, हाँ, अब ये फिल्म बॉक्स office पर जैसे तैसे करके साड़े 300 करोड तक पहुच गई, और कुछ लोग को तो ये उतनी पसंद भी नहीं आई थी, पर रितिक हर बार कुछ नया try कर रहे हैं, कुछ नया ला रहे हैं, पर एक बात है जा रितिक कुछ नया try करने की कोशिश करने हैं, वहीं कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि बस करो भाई, रीमे क्यों मना रहे हो, बॉलिवुड अपनी आउकाद दिखाने से बाज नहीं आएगा क्या कुछ लोगों ने कहा कि ये फिल्म नहीं चले क्योंकि हमने पहले ही इससे देख लिया है और इसने 15 करोड के बजट में 60 करोड का कलेक्शन किया था ये भी हमें पता है तो ये रीमेक फिल्म थियेटर में नहीं OTT पर रिलीस करो अब कुछ लोगों ने मजाग उड़ाया तो कुछ लोगों ने और मजाग उड़ाते हुए बोला कि डारेक्टर की खोच जा रही है तो आप ओम राउत को ले लो ना वैसे भी उनकी आदिपुरुष किसी जॉंबी फिल्म से कम थोड़ी नहीं वैसे इस एक बात पर एक grand salute देना तो बनता है क्योंकि logical बात की है यूजर में पर इससे यही समझ आ रहा है कि कुछ लोग इस रीमेक में खुश नहीं है तो कुछ लोग इससे बहुत खुश है मतलब बहुत ही खुश है वैसे रित्यक अपना Hollywood debut तो नहीं कर रहे हैं जहां उन्हें Hollywood से इससे पहले बहुत सारी फिल्मों के offer आ चुके थे जिसमें Fast and Furious है 2009 की Pink Panther Part 2 है पर उन्होंने सभी के offers को ठुकरा दिया भाई ठुकरा दिया कि मैं Hollywood में नहीं जाओंगा लेकिन तुम्हारी फिल्मों का remake जरूर बनाओंगा तो इस वज़े से ये नाराजगी है थोड़ी खेर अब बाकियों को कुछ भी लग रहा हो लेकिन रित्य के लिए तो ये project भाई passionate है जिसको लेकर वो कोई जल्दबाजी नहीं करना चाहते इस फिल्म का budget भी अच्छा खासा रखा जाएगा तो अभी development stage में है वैसे जब Chris 4 का काम खतम हो जाएगा उसके बाद इस पर काम शुरू हो जाएगा यानि कि 2025 में इस फिल्म पर काम शुरू हो सकता है और 2026 या 27 तक ये release हो सकती है तो लेकिन उससे पहले हम देखेंगे War 2 क्योंकि War 2 के लिए बहुत excitement है आप किस के लिए excited है I am legend, War 2 या फिर Chris 4 हमें comment box पे अपनी राय ज़रू बता है और देखते रहिए हमारे channel Bollygaz Studios किसी ज़र्द के लिए पर को सकता है